हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ फोर तरह की डिशेज, चार तरह की एकदम twist के साथ इसको एक बार बनाइए, ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं खीर बना रही हूँ। ये एक बार इस तरह से खीर ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर से थोड़ा सा कम दूध लिया है और अभी दूध जैसे थोड़ा सा गर्म हो जाए तब इसमें चावल डाल दें। तो इसको चावल डाल के दूध और खीर मतलब चावल को दूध में खूब अच्छी तरह से पका लें। एकदम जब चावल पक जाए ना दूध में और दूध भी धीरे धीरे गाढ़ा हो जाए, इतना पकाना है। तो यहाँ पे चावल और जो दूध में पक चुका है, दूध भी गाढ़ा हो चुका है। तो यहाँ पे मैं ली हूँ देसी घी तड़का पैन में और थोड़ा सा कटे हुए ड्राई फ्रूट। इन सभी चीज़ों को अच्छे से ना भून लीजिए। देखिए यहाँ पे किशमिश जो है फूल हो, फूल गया है, डबल हो गया है। तब यहाँ पे अपने खीर में है जो डाल देंगे, इसको मिला लेंगे और एक बार इसको साइड में रखते हुए फिर उसी तड़का पैन में थोड़ा सा गुड़ डालेंगे कि गुड़ को मेल्ट करना है। तो गुड़ डालने के साथ थोड़ा सा पानी ज़रूर डाल दें, इससे क्या होगा ना गुड़ जलेंगे नहीं और बिल्कुल पिघल जाएँगे एकदम। तो यहाँ पे गुड़ डाल दीजिए तो गुड़ भी मेरी पिघल गई है। अब जब ये दोनों चीज़ें एकदम ठंडी हो जाए, एकदम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाए, तब इसको इसे मिला लेंगे और इसको गर्म नहीं करना है। क्योंकि ये दोनों चीज़ें पकी हुई हैं तो इसमें गुड़ डाल के मिला लें और बस ये खीर जो है रेडी हो गई है खाने के लिए। तो इसको गर्म नहीं करना है क्योंकि गर्म करने से ये फट जाएँगे। तो इस तरह से खीर देखिए देखिए कितना अच्छा लग रहा है, देखने में ही कितना स्वादिष्ट है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस आसान सी रेसिपी को। और अगर आप चीनी खाना पसंद नहीं करते हो और चीनी को थोड़ा सा अवॉइड करना चाहते हैं तो आप गुड़ की ये रेसिपी ज़रूर बनाइए। तो चलिए अब यहाँ पे दूसरा रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ इस सब्ज़ी को चिचिड़ा बोला जाता है। बहुत कम मतलब इसको बनाया जाता है, बहुत कम यूज़ भी होता होता है और कम थोड़े से सीज़न में बहुत मतलब एक दो बार ही मिलते हैं। तो इसका भरवा चिचिड़ा बनाएँगे इस तरह से भरवा तो अच्छा लगता है खाने में ये। तो इसको क्या करेंगे ना, इसमें का जितने का, जितना इसके अंदर का मतलब वो है, इसका जो भाग निकला हो, जो गूदा है उसको निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैंने सारा निकाल लिया है। अभी इसको क्या करेंगे, इसके लिए एक मसाला चलिए तैयार करते हैं। तो इसको जो गूदा है ना, इसको रख देंगे, आ, इसको मसाले में यूज़ करेंगे। तो इस यहाँ पे एक मसाला तैयार करते हैं। तो यहाँ पे ली हूँ मैं थोड़ा सा काली मिर्च और धनिया और थोड़ा सा छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच, ये सब तीनों चीज़ें जीरा, तीनों आधी आधी छोटी चम्मच ही रहेंगे। और इसको अच्छे से भून लेंगे एकदम तवे पे आप या कढ़ाई में भूनना चाह रहे हैं तो उस पर भी भून लीजिए। और यहाँ पे सूखा मिर्चा आप जितना तीखा खाना पसंद हो ये इसको मिला लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मसाले जो भून चुके हैं तो अभी मिर्चा भुना नहीं था मेरा तो थोड़ा सा मिर्च को और भून लेंगे और अजवाइन भी डाल देंगे जब तवा तवा गर्म हो, उसी समय अजवाइन भी डाल दीजिए। और इन सभी चीज़ों का एक पेस्ट बना लेंगे, इसके साथ लहसुन और प्याज भी जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल दे रही हूँ इसको गर्म करके। और ये मसाला बस इतना ही मसाला काफ़ी है, आप ज़रूर बनाइएगा इसको एक बार। और उसके बाद उसके साथ प्याज डाल देंगे और लहसुन डाल देंगे। थोड़ा सा पानी मिला के इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे और इसको फिर मैं उसके बाद बताती हूँ। और इसी के साथ नींबू भी डाल दीजिए आप बहुत अच्छा लगता है नींबू का टेस्ट। तो आधा नींबू मैंने यहाँ पे डाला है और इन सभी चीज़ों का एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे और उसके बाद फिर इसको भूनेंगे। तो यहाँ पे पेस्ट जो है बन चुके हैं मेरे और एकदम फाइन पेस्ट हो गया है। तब यहाँ पे तेल डालेंगे, सरसों का तेल, और उस, उसमें जब तेल गर्म हो जाए तब अपना मसाला डाल दीजिए। तो सबसे पहले हींग डालेंगे, हींग ज़रूर डालिएगा और उसके बाद से जो मसाला पेस्ट है वो डाल देंगे। तो मैं ज़्यादातर हाथों का ही यूज़ करती हूँ, मुझे मतलब अच्छा लगता है, मैं स्पून बहुत कम यूज़ करती हूँ। जितना हो सकता है तो मैं अपने हाथों से ही कर लेती हूँ ये सब काम, काफ़ी फ़ाइन होता है, उससे अच्छा होता है। और यहाँ पे नमक डाल देंगे और जो निकला हुआ भाग था सारा चिचिड़े का, अब इसे तो चिचिड़ा ही मैं जानती हूँ और मुझे और इसका नाम नहीं पता है, आप लोग कुछ और भी बोलते होंगे। और उसको भी इसके निकला हुआ भाग है उसको डाल के भूनेंगे और उसके साथ डालेंगे तीन या चार चम्मच दही। दही मतलब बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल दही हो तो उसको डालिए और इसको डाल के खूब अच्छी तरह से भून लें, एकदम सूख जाएगा जब ये भरने जैसे हो जाएगा तो इसको किसी प्लेट में निकाल लीजिए और जब ये ठंडा हो जाए तब इसको भरेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब ये ठंडा हो चुका है तो इसको इस तरह से दोनों साइड से आप देख लीजिएगा और इस तरह से भरिए। तो आगे और पीछे से भर देंगे, जैसे मतलब मसाले जो है स्टफिंग इसकी निकले ना, दोनों तरफ से बराबर ही भर लेंगे और इस तरह से भर के साइड में रखते हुए। तो यहाँ पे देखिए मेरे सारे जो वो चिचिड़े हैं तो मैंने यहाँ पे सब कुछ सारे को भर लिया। सेम पैन में इसमें जो मसाला लगा हुआ था तो हमें इसी पैन में बना लेना है। तेल गरम, तेल डालेंगे सरसों का तेल और इसको सेक लेंगे। धीमी आंच पे ढक के इसको सेकना है और इसको एकदम सॉफ्ट होने तक कुक करना, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो दो से तीन बार इस तरह से चलाते हुए आप देख लीजिए, अभी तो देखिए एक बार है तो इस तरह से दो से तीन बार करने में ना ये एकदम कुक हो जाएँगे और, और इसको मतलब इसको ढक लीजिए। ढक के दो से तीन बार जब आप देखेंगे ना तो एकदम ये सॉफ्ट हो जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए जो मेरी सब्जी है ये चिचेड़े का भरवा चिचेड़ा एकदम रेडी हो गया है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बिल्कुल डिफरेंट टाइप की है ही ये सब्जी और बहुत कम यूज़ किया जाता है इसको, बहुत कम ही लोग इसका, इसको, इसकी सब्जी बनाते हैं। तो ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मैं सब्जी बनाने चल रही हूँ मैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, शिमला मिर्च लिया, स्क्वायर में शिमला मिर्च को काट लेंगे और देखिए इस तरह से काटना है शिमला मिर्च को।
और उसी के साथ बॉयल आलू डालेंगे। बड़े बड़े टुकड़ों में आलू काट के डाल दीजिए। इसके साथ लगभग तीन चम्मच दही डाला है। इसमें भी दही बहुत खट्टी नहीं होती चाहिए, नॉर्मल एक दही होती है, बस उतना ही रहे। और यहाँ पे गरम मसाला मैं डाली हूँ आधी छोटी चम्मच और नमक और हल्दी भी साथ में डाली हूँ और मिर्चा पाउडर भी डाली हूँ, लेकिन ये सब मैं दिखा नहीं पाई हूँ वीडियो में। तो नमक, हल्दी और मिर्चा पाउडर और गरम मसाला डाल के इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। और जब मैश हो जाए, इधर तेल गरम हो रहा तो यहाँ पे क्या करेंगे अभी थोड़ा सा प्याज और लहसुन का एक पेस्ट बना लेंगे। ये शिमला मिर्च की सब्ज़ी ना इस तरह से एक बार बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी, मुझे पता है। मैं बनाती हूँ तो मेरे यहाँ बच्चे बहुत खाते हैं। तो यहाँ पे मूंगफली को डाला है और मूंगफली डाल के रोस्ट कर लेंगे, एकदम क्रंची होने तक इसको अच्छे से रोस्ट करके निकाल लेंगे। अभी जो जीरा डालेंगे और जीरा डालने के बाद जो अपनी सब्ज़ी है मैश करके मैग्नेट करने के लिए थोड़ी देर के लिए रखा था शिमला मिर्च, वो आलू और शिमला मिर्च इसको डाल देंगे। तो इसमें बस शिमला मिर्च को ही पकाना है, यही ध्यान रहे, क्योंकि आलू तो पहले से ही बॉयल है तो इसको धीमी आंच पे करते हुए भुनेंगे। दो से तीन बार चलाते हुए कुछ इस तरह से देखिए कलर आया है सब्जी का। अब यहाँ पे जो प्याज और लहसुन का पेस्ट बनाया था हमने वो भी डाल देंगे इसमें। और इसको भी डाल के दो से तीन बार ढक लीजिए और धीमी आंच पे इसको चलाते हुए एकदम भूनेंगे तो भून मतलब कलर बिल्कुल इसका चेंज हो जाए, मसालों से खुशबू आने लगी है, इतना ही भुनना है। अब यहाँ पे टमाटर भी डाल दें। तो टमाटर को एकदम से नहीं गलाना है, एकदम सॉफ्ट नहीं करना है, मतलब इतना डालें सब्जी में जिससे वो थोड़ा से हल्के सॉफ्ट रहें, बिल्कुल उसमें टमाटर भी दिखने चाहिए, तब ये सब्जी अच्छी भी लगती है देखने में और खाने में भी, और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो यहाँ पे देखिए सब्जी ये भी मेरी रेडी हो गई है। और अब ऊपर से क्या करेंगे, मूंगफली जो भुनी हुई मूंगफली है वो डालेंगे और सर्व करेंगे। इसको पराठों के साथ या रोटियों के साथ बहुत ही अच्छी लगती है, नान के साथ भी आप खाइए। एक बार ये आसान सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर में और बताइएगा कैसी बनी है। तो अब चलते हैं इधर चौथी सब्जी की तरफ। तो यहाँ पे क्या करेंगे ना, आलू को इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काटना है। इसको भी पराठों और पूड़ी के साथ ये सब्जी बहुत अच्छी लगती है, दाल चावल के साथ भी आप खा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, मिर्चा और सूखा मिर्चा और सॉरी लहसुन को भून लेंगे, एकदम स्पॉट आने तक इसको अच्छे से भून लेंगे। भून के मैंने साइड में रख दिया। अब यहाँ पे मैं डालूंगी थोड़ा सा धनिया तेल में। जब तेल गर्म हो जाए, सरसों का तेल लिया है तो यहाँ पे सरसों के तेल में थोड़ा सा धनिया डालेंगे और उसको डाल के सब्जी को भूनेंगे। दो से तीन बार चलाते हुए सब्जी को भून लेंगे धीमी आंच पे। और यहाँ पे जो लहसुन और सूखा मिर्चा है जो भून के रखी थी उसको क्या करेंगे, कूट लेंगे अच्छे से। कूट के इसको इस तरह से मतलब कर देंगे, एकदम कूट जाएगा ये। तब यहाँ पे हम अपनी सब्जी में इसको डाल देंगे। और ये मतलब स्मोकी फ्लेवर की सब्जी रहती है, बहुत अच्छी लगती है, बहुत आसानी से बनने वाली रेसिपी है।
तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। नमक और हल्दी भी डाल देंगे और इसको धीमी आंच पे, और कुछ भी नहीं जाएगा इसमें, और इसको धीमी आंच पे भुने, धीमी आंच पे बिल्कुल पका लेंगे और एकदम मतलब सॉफ्ट हो जाए आलू और क्रंची होने तक इसको अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे मेरे आलू की सब्ज़ी भी रेडी हो गई है। इसे मतलब एकदम दाल चावल के साथ भी खाइए या रोटियों के साथ, पराठों के साथ खाइए, ये सच में बहुत अच्छी लगती है। और इसमें एक स्मोकी फ्लेवर आता है ना, वो खाने में स्वाद बढ़ा देता है। कैसे
सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी? मेरी चारों तरह की डिशेज ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नए और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।